आज हम बात करने वाले हाइपर पिग्मेंटेशन के बारे में जिसे लोग चिंता के निसान यह जाहियां भी कहते हैं और कुछ लोग इसको लीवर स्पोर्ट्स या लीवर की डिसीज के कारण भी इस समस्या को बताते हैं आज हम जानेंगे हाइपर पिग्मेंटेशन क्या होता है इसके लक्षन इसके कारण एवामस की मेडिसिन नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर प्रकास शाहिप के हमारी यूटूब चैनल डॉक्टर स्मार्ट हेल्थ केर में आपका स्वागत है चेहरे पर काले एवाम नीले के धपों को हाइपर पिग्मेंटेशन कहते हैं इसकिन में पिग्मेंट्स होते हैं जो मैलेलिन कहलाते हैं हमारी मैलेलिन का स्थर बढ़ने लगता है और हाइपर पिग्मेंटेशन हो जाता है और जिससे हमारे चेहरे पर काली एवाम नीले रंग के धब्बे गाल नाग कान या ओट की उपरे हिस्से पर ये ज़्यादा हो जाते हैं पुरोसों की अपेक्षा महलाओं में अधिक ये हाइपर पिंग्मेंटेशन की समस्या पाई जाती है इसके लख्षा चेहरे पर काले एवं नीले रंग के धपे दिखाई देने लगते हैं इन गहरे निसानों पर कोई खुजली या जलन नहीं होती है ये चक्ते फैल कर एक दूसर से मिल जाते हैं जिससे चेहरे का काफी एरिया ये गहल लेते हैं ये पिंग्मेंट्स सरीर के केवल बाहरी एरिया में ही पाई जाते हैं इसके कारण या एक इस वज़ा से हाइपर पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम हमें होने लगती है जो महला है एवं पुरुष्ट सूरी की रोशनी में ज़्यादा समय बिताते हैं उनको हाइपर पिग्मेंटेशन की समस्या हो जाती है जिसे संट एक्स प्रोजर भी कहते हैं यह एक जैनेटिक बीमारी भी है जो पीड़ी दर्द पीड़ी होती रहती है यह ब्यक्ति पृत्ति रोदक छंता के कारण भी हो सकती है सरीर में जब हार्मोनां बरलाव होता है तब भी महलाओं को इस बीमारी का सामना करना पड़ता है डिफिसेंसी मतलब कमी फॉलिक एसिड बिटामेंसी एवं बिटामेंस बी कॉंप्लक्स वगेरा की कमी के कारण भी हाईपर पिग्मेंटेशन की समस्या आ जाती है गर्वी नुरुदत भूलियां की सेवन करने वाली महलाओं में भी यह समस्या अधिक पाई जाती है प्रेग्नेंसी के बाद भी जो हार्मोन बीक पाईट पे आ जाते हैं उस कारण भी महलाओं को हाईपर पिग्मेंटेशन की समस्या आ जाती है इससे कैसे बचा जा सकता है लब इससे बचने की क्या क्या पाई हो सकते हैं ज्यादा से ज्यादा फूट सप्लीमेंट लें ताकि फॉलिक ऐसेड बिटामिन सी बिटामिन भी कॉम्पलेश की कमी पूरी की जा सकें जब भी घर से बाहर जाएं तो संस्क्रीम लोशन लगा कर ही बाहर निकलें ताकि अल्ट्रा वाइलेट किरिणों से बचा जा सकें यदि आप गर्व नोर्दक बोलियों कर सेवन करते हैं और आपको लग रहा है कि आपकी चेहरे पर पिग्मेंट सिरू हो गया है आज ही आप कॉंट्र सेटिक टाबलेट बंद कर दें ताकि आपके चेहरे पर हाइपर पिग्मेंटेशन ना अपने चेहरे पर क्यों ब्रांडेट कमपनी की क्रीम लोशन लगाएं यह फैस गोस यूज करें वो भी आप ब्रांडेट कमपनी का ही लगाएं ताकि आपको सब्सक्राइब करते हैं। उनको दिखा हैं तक आपको एवं सही सुझे अवं सही सभर मेडिसेन मील सके है। पिर भी 诞र्ड हूध आप अपने डॉक्टर को नहीं दिखा पा रहे हैं, तो मैं सब्सक्राइबर तर। एक हम फुल ट्रीटमेंट आपको बता दे रहा हूं ताकि कापी हर तक इस समस्या को आप दूर कर सकें या खतम कर सकें सबसे पहले आप बिटामिन C, Folic Acid, M, B, B complex की टैबलेट चालू कर दें इसके सांथ सांथ लीवर टैबलेट या सीरप भी चालू कर दें ये लीवर की समस्या से भी हाइपर पिग्मेंटिशन हो जाते हैं तो आपको ये समस्या नहीं रहेगा संस्क्रीम लोशन दिन में दूप में बाहर जाते समझ जरूर लगाएं और एक क्रीम भी बता दे रहा हूं जिसका नाम है मैलनोर्ट क्रीम जी 20 ग्राम की आती है जिसमें मोलिकूल होता है यदि आपको इस कंपनी की भी नहीं मिलती है मैलनों को नाम से भी नहीं मिलती है तो आप इस कॉंबिनेशन के साथ से आप दूसरी ट्यू या क्रीम आप यूज कर सकते हैं क्रीम के बन रात में ही लगाएं सुबह सूरे निकलने से पहले आप अपने चेरे को अच्छी तरह से दोलें और दिन में संस्क्रीम लोशन का इस्तिमाल करें क्रीम को केवल उतनी ही मात्रा में लगाना है जिस जगा पर आप गाल या मात्य पर पेच हैं मतलब हाइपर पिग्मेंटेशन की निसान है केवल उसी निसान उसी जगा पर आपको यह लगाना यह ट्रीटमेंट आप एक चुदो महीना यूज करें आपको हाइपर पिग्मेंटेशन की समस्या काफी हद तक खतम हो जाएगी आपको हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाग अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज सब्सक्राइब